Hello everyone, welcome back to study endeavour channel and today we are going to discuss about chapter fourth of class seven geography. Guys, this is part number two. Part one मैं आपको कवर करा चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। ओके, तो सबसे पहले पढ़ेंगे कि हमारी जो एटमॉस्फेयर है वो कितने पार्टों में हमने डिवाइड की किया गया है। ओके, तो इस तरीके से पांच पार्टों में डिवाइडेड है। सबसे पहले ट्रोपोस्फियर, उसके बाद स्ट्रेटोस्फीयर, फिर मीजोस्फीयर, फिर थर्मोस्फीयर और लास्ट में हमारी एक्सोस्फीयर है। वन बाय वन इनको डिटेल में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम ट्रोपोस्फीयर की बात करेंगे। ट्रोपोस्फीयर किसको कहते हैं? अर्थ की अर्थ से जो जस्ट एबव जो लेयर पाई जाती है, जो पहली लेयर है, उसे हम ट्रोपोस्फीयर कहते हैं। ओके, ट्रोपोस्फीयर की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ये हम जान लेते हैं। सो, मान लीजिए ये अर्थ है और अर्थ पे इसकी जो एवरेज हाइट है, ओके, इसकी जो एवरेज हाइट है वो थर्टीन किलोमीटर है, आपको ये याद रखना है। अब मान लीजिए मान लीजिए कि ये अर्थ है और अर्थ पे ये जो इक्वेटर है, इक्वेटर पे जो ट्रोपोस्फीयर की हाइट है वो ज़्यादा होती है, जो लगभग अठारह किलोमीटर के आसपास होती है। वहीं पोल्स पे पोल्स की बात करें तो इसकी जो हाइट होती है वो आठ किलोमीटर होती है। तो इस तरीके से इसकी जो एवरेज हाइट है वो थर्टीन किलोमीटर के आसपास है। ओके, हमारे एटमॉस्फेयर में, इस ट्रोपोस्फीयर में गैसेस पाई जाते हैं और वो गैसेस इंपॉर्टेंट होती है ह्यूमन बींग्स के लिए और एनिमल्स के लिए। ओके, इस तरीके से जो oxygen and carbon dioxide पाई जाती है ट्रोपोस्फीयर में, तो ऑक्सीजन को जो एज ए ब्रीथ लेते हैं ह्यूमन बींग्स लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को प्लांट्स लेते हैं for their photosynthesis process. Okay, इसके अलावा जो जितनी भी वेदर रिलेटेड फिनोमिनाज होती हैं वो सारी की सारी ट्रोपोस्फीयर में होती है, आपको इस चीज़ को याद रखना है। ओके, जैसे कि रेनफॉल हो गया, फॉग हो गया, हेल स्टॉर्म हो गया, ये जो सारी की सारी जो वेदर रिलेटेड फिनोमिना है वो ट्रोपोस्फीयर में होती हैं। Now we will discuss कि स्ट्रेटोस्फीयर किसे कहते हैं। जो सबसे पहले बात हम जो बात करेंगे वो एक्सटेंड करेंगे कि कितना ज़्यादा एक्सटेंड है या कितनी ज़्यादा हाइट है स्ट्रेटोस्फीयर की, वो फिफ्टी किलोमीटर है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इसमें ओजोन लेयर पाई जाती है। ओके, सो ओजोन लेयर का क्या काम होता है ये देखिए, जो ओजोन लेयर होती है वो स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है और जो सन से हार्मफुल रेज होती हैं, जो कि यूवी रेज कहते हैं हम जिन्हें, उनको रिफ्लेक्ट बैक करती हैं। ओके, और इस तरीके से ये जो यूवी रेज हैं, जो ये हार्मफुल रेज हैं, वो अर्थ सरफेस पे नहीं आती है, जिसके कारण कि हमारा जो टेम्परेचर है अर्थ का वो मेंटेन रहता है, या हार्मफुल रेज हमारी जो स्किन को क्या करती है, इफेक्ट नहीं कर पाती है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। इसके अलावा एक और चीज़ जो आपको इम्पोर्टेंट है, देखिए जितनी भी वेदर रिलेटेड फिनोमेना है वो सिर्फ ट्रोपोस्फीयर में होती है, स्ट्रेटोस्फीयर में बिल्कुल भी नहीं हो, होती है। इस तरीके से हमारे जो एरोप्लेन्स वगैरह हैं वो स्ट्रेटोस्फीयर में ज़्यादा प्रीफर करते हैं कि एटो एटमो स्ट्रेटोस्फीयर में ही उड़ें। ओके, तो इस तरीके से आपने स्ट्रेटोस्फीयर के बारे में जाना। Now we will discuss कि मीजोस्फीयर किसे कहते हैं। देखिए जो मीजोस्फीयर है, सबसे पहले मीजोस्फीयर का जो एक्सटेंट है वो लगभग अठारह किलोमीटर के आसपास है। इसके अलावा ये स्ट्रेटोस्फीयर के जस्ट अबव पाई जाने वाली लेयर है। इसके अलावा जितने भी मेटेरॉइड्स होते हैं, जो मेटेरॉइड्स होते हैं वो छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं रॉक्स के, जो कि हमारे सोलर सिस्टम में पाए जाते हैं और जब ये ग्रेविटी के कारण नीचे आते हैं तो इनमें फ्रिक्शन होता है, फ्रिक्शन होता है तो इसके कारण ये बर्न अप हो जाते हैं या जल जाते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा, आप बहुत सारे आपने देखा भी होगा, जिसे हम कहते हैं कि ये टूटता हुआ तारा है, तो ये टूटता हुआ तारा नहीं बल्कि ये मेटेरोइड्स होते हैं जो बर्न अप हो जाते हैं हमारे मीजोस्फीयर में। ओके, सो now हम अब डिस्कस करेंगे थर्मोस्फीयर की। ओके, सो सबसे पहले इसका एक्सटेंड देख देते हैं कि इसकी हाइट कहाँ से कहाँ तक है। तो अस्सी किलोमीटर से लेकर चार सौ किलोमीटर तक के बीच की जो लेयर होती है हम उसे थर्मोस्फीयर कहते हैं। ओके, थर्मोस्फीयर में थर्मोस्फीयर के अंदर ही एक लेयर पाई जाती है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसे हम आयनोस्फीयर कहते हैं। ओके, तो आयनोस्फीयर में आयनाइज पार्टिकल होते हैं और जो कि हमारे अर्थ से जो रेडियो वेव ट्रांसमिट ट्रांसमिट होती है उसे रिफ्लेक्ट बैक करते हैं। ओके, तो इस तरीके से आपने इस चीज़ को याद रखना था कि इसमें थर्मोस्फीयर के अंदर ही हमारी आयनोस्फीयर होती है। ओके, जो कि रेडियो वेव वेव्स होती है जो अर्थ से ट्रांसमिट होती है उस चीज़ को रिफ्लेक्ट बैक करते हैं। ओके, सो now हम डिस्कस करेंगे कि एक्सोस्फीयर कहते हैं। एक्सोस्फीयर किसे कहते हैं? ये अपर मोस्ट लेयर है हमारी एटमॉस्फेयर की, जिसके बाद एटमॉस्फेयर हमारा ख़त्म हो जाता है या हम कहें कि जो हमारी गैसेस हैं वो नहीं रहती हैं। तो इस जो ये लेयर है इसमें थिन एयर होती हैं, ये लाइट गैसेस होते हैं जैसे कि हीलियम हो गया, हाइड्रोजन हो गया, ये सारी की सारी जो ये थिन लेयर है ये लाइट गैसेस हैं, ये एक्सोस्फीयर में ही पाई जाती हैं। ओके, इसके बाद जो एक्सोस्फीयर होता है, एक्सोस्फीयर के बाद आउटर स्पेस होता है। ओके, हमारे जो सोलर सिस्टम का आउटर स्पेस होता है जिसमें कि एटमॉस्फेयर नहीं पाया जाता है। इस तरीके से आपने ये याद रखना था। तो इस तरीके से हमने पांच लेयर देखी, पांच लेयर को हमने डिटेल में डिस्कस करा। I hope आप इस चीज़ को अच्छे से समझ पाए होंगे। अगर आप इस चीज़ को अच्छे से समझ पाए हैं तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिए और इस तरीके से इस लेक्चर का एंड होता है। Okay, so thank you, thank you for the today.
I could say that you didn't.